चला बच्चा अभी हम स्टार्ट कर रहे है एक्ससाइस 8.1 का सम नंबर बन सम नंबर बन का लॉजिक बहुत सिंपल है हमें रेशियो दिया गया है और हमें क्या फाइंड आउट कर हमें एंगल ढूनना है एंगल सारे कॉर्डिलेटरल का तो बच्चा आमें सबसे पहले इंफोर्मेशन है अइंगल ओफ और कॉर्डिलेटरल आर इन रेशियो फाइस तू 3 फाइस तू 5 तू 9 थाटिन फाइंड आउट दा अइंगल ओफ और कॉर्डिलेटरल अभी हमें इतना डिया गया है कि यह quadrilateral है और इसका ratio दिया है तो हम सबसे पहले लिखते है given ratio ratio of quadrilateral angle is 3 is 2, 5 is 2, 9 is 2, 13 तो पहला point तो हमने लिख दिया दूसरे stage में आगे चलते हैं तो अब हम क्या करेंगे तो हम लिख लेते है let angle of a quadrilateral is 3x, 5x, 9x and 13x अब बोलोगे सर यह तो समझ में आ गया है x के form में लिखती है तो अब बच्चा इसका total करते है 3 plus 5 plus 9 plus 13 तो आप बोलोगे सर 3 plus 3 6, 6 plus 5 11, 11 में 9 add करोगे तो हो जाएगा 20, तो यहाँ पे 0, यहाँ पे 2, 1 plus 2 3, 30 आ जाएगा तो बस बच्चा अब यही angle को हमें सबसे पहले यही point को हमें आगे ले जाना है तो यहाँ पे लिखते है, हम लिखेंगे sum of the angle of a quadrilateral is equal to 360 हमें पता है कि सारे angle का sum जो होता है, quadrilateral के वो 360 होता है आप बूलोगे सार तो लिखना शुरू करते है, 3x plus 5x plus 9x plus 13x is equal to 360 यह तो हमें पता ही है 30 और यह x होगा, तो यह 360, x is equal to 360 divided by 30 तो यह cut हो जाएगा, तो आप करोगे तो यह 1 and 2, x is equal to value आगे 12 जैसे ही angle आजाएगा, तो हम लिख सबते है, first angle is equal to जो हमारा है 3x is equal to 3 into 12, जो हो जाएगा 36 same way, second angle is equal to 5x is equal to 5 into 12, हो जाएगा 60 same way, third angle is equal to 9x, 9 into 12, करोगे तो 108 आएगा, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 108 यह angle है, इसलिए angle जो degree लिखेंगे, और fourth angle जो है, वो कितना हो जाएगा? 13x is equal to 13 into 12, तो हम करता है 13 और यह 12, तो यह 0 रखा, यह 2 और यह 1 3, 2 जाए 6, 3, 1 जाए 3, तो यह 6, यह 5 और यह 1 156, इसके साथ बच्चा हमारा जो question था, उसका answer आ गया, proper notebook में लिख लो बच्चा, बहुत simple है, logical समझोगे तो कोई problem नहीं होगा, step by step समगते जाओ कैसे सर ने लिखा हुआ है, proper notebook में लिख लो बच्चा, ऐसे ही हम sum number 2 start करेंगे, sum number 2 जो है basically थोड़ा अब practical से खतम होगे, यह पूरा logic clear होगा, तब ही आपको clear होगा, मिलते बच्चा next lecture में, नए एक वीडियो के साथ